स्वागत है आप सभी का Tarun India Institute के इस चैनल में, जहां हम लोग बात करेंगे computer और उससे जुड़ी जानकारियों के बारे में। दोस्तों, पिछले video में हमने देखा कि computer क्या है, कैसे हम अलग-अलग डिवाइसेस को पहचानेंगे कि वो computer है। इसी को समझने में दो टेक्निकल वर्ड्स आए थे जिनको समझने में थोड़ी दिक्कत हुई थी, electrical और electronic. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं इन्हीं टॉपिक्स पे, क्या है electrical devices, क्या है electronic devices और इन दोनों में आखिर अंतर क्या है। तो आइए खुद को खुद से थोड़ा और बेहतर बनाते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक और electrical, इन दोनों में अंतर समझने के लिए हमें पहले इन दोनों वर्ड्स को समझना पड़ेगा। तो electrical devices वैसे डिवाइसेस होते हैं जो बिजली को या करंट को हाई वोल्टेज के सहारे एनर्जी के दूसरे फॉर्म में बदल देते हैं। जैसे आपका इलेक्ट्रिक बल्ब जो कि हाई वोल्टेज करंट को लाइट में बदल देता है, जैसे आपका हीटर जो हाई वोल्टेज करंट को हीट में बदल देता है, उसी तरह से आपका पंखा जो करंट को रोटेशनल मोशन में बदल देता है। ठीक है, तो अब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस क्या है? वैसे डिवाइस जो करंट के फ्लो को कंट्रोल करते हैं। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि करंट के फ्लो को कंट्रोल करते हैं और किसी दूसरे पर्टिकुलर काम को करते हैं। जैसे डायोड, ये इलेक्ट्रिक करंट को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करती है और लाइट में बदल देती है। इसी डायोड से आपकी एलईडी लाइट्स बनती हैं, मतलब एलईडी लाइट भी एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। इसी तरह computer के हर छोटे बड़े डिवाइसेस ऐसे ही इलेक्ट्रिक करंट को लो वोल्टेज में बदल के ज़रूरत के अनुसार अपना स्पेसिफिक काम कर पाती है। जैसे रैम, ये फ्लिप फ्लॉप जैसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से बनी होती हैं जो डेटा को चार्ज के ही फॉर्म में स्टोर करने का काम करती है। फिर उसी तरह सीपीयू जो कैपेसिटर्स से बने होते हैं, ये भी चार्ज के ही फॉर्म में डेटा को मैनिपुलेट करने का काम करते हैं। इसलिए computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। अब बात करते हैं electrical और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के अंतर की। तो सबसे पहला अंतर यही है कि electrical device जो होते हैं वो करंट को सीधे तौर पे किसी और एनर्जी में बदल देते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस उस करंट के फ्लो को कंट्रोल करते हैं, ज़रूरत के हिसाब से उस वोल्टेज का इस्तेमाल करते हैं और अपना काम करते हैं। दूसरा अंतर, ये जो electrical devices होते हैं ये एसी यानी कि अल्टरनेटिव करंट का इस्तेमाल करके अपना काम करते हैं, और जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं वो एसी को ही डायरेक्ट करंट में यानी डीसी में बदल के फिर अपना काम करते हैं। तीसरा अंतर, इलेक्ट्रिकल डिवाइस को अपना काम करने के लिए हाई वोल्टेज की आवश्यकता होती है, जो कि साधारण इंसान के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होती है।
लेकिन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस करंट को लो वोल्टेज में ही इस्तेमाल करती है, इससे नुकसान न के बराबर होता है। तो अब आप लोग समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रिकल डिवाइस क्या है और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस क्या है और इन दोनों में अंतर क्या है। तो आज के लिए इतना ही। अब बारी आती है एक सवाल की, जिसका जवाब पिछले वीडियो के कॉन्सेप्ट से जुड़ा है। तो सवाल ये है कि आपका smartphone computer है या नहीं? इसका सही जवाब आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगा या फिर मेरे instagram अकाउंट पे मिल जाएगा। पर अगर आप जवाब देना चाहते हैं तो कमेंट के ज़रिए दे सकते हैं। और अगर आपको किसी टॉपिक का एक्सप्लेनेशन चाहिए या कोई टेक्निकल वर्ड समझने में परेशानी हो रही है तो वो भी आप कमेंट में लिखिए। मैं कोशिश करूंगा उस टॉपिक पे video बना के आपकी कंफ्यूजन दूर करूं। मिलते हैं अगले video में नए टॉपिक के साथ। खुद को खुद से बेहतर बनाते रहिए। धन्यवाद।